अस्सलामुअलैकुम student, welcome to MCPS online classes. Last class में हमने क्लास सिक्स आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट फूड के बारे में डिस्कस किया था। Today I am going to explain question answer of chapter six. आज हम चैप्टर सिक्स के क्वेश्चन आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि स्टूडेंट लास्ट क्लास में हमने फूड, फूड की वैरायटी के बारे में डिस्कस किया था और ये मालूम किया था कि फूड्स के जो काइंड्स होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स होते हैं, इनके डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं और फूड्स हमें कुछ एनिमल से भी गेन होते हैं और कुछ हमें प्लांट से भी मिलते हैं। तो इसके ही बारे में फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, do you find that all living beings needs the same kind of food? क्या आप ये पाते हैं या आप ये पता लगा सकते हैं या आप को मालूम है कि सभी एक ही टाइप के फूड्स खाते हैं? ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, क्या आपने ये अभी देखा है? तो इसका आंसर है नो, क्योंकि हमको पता है कि डिफरेंट, uh, काइंड्स ऑफ के फ्रूट्स होते, uh, फूड्स होते हैं और वो डिफरेंट एनिमल्स जो होते हैं वो अलग-अलग टाइप के फूड्स खाते हैं। तो इसका आंसर है no, different animals eat different kinds of food as per their body structure and internal organs. Depending on kind of foods they eat, animals are divided into three basic categories. इसी टाइप से इनको थ्री बेसिक कैटेगरीज में डिवाइडेड किया गया है। फर्स्ट कैटेगरी है हमारी हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स वो होते हैं जो एनिमल ओनली प्लांट्स और प्लांट्स प्रोडक्ट खाते हैं। तो जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, animal which feed on only plants and plants products are called herbivores. इसके एग्जाम्पल हैं cow, goat, elephant, deer etcetera. Second है हमारा कार्निवोर्स। कार्निवोर्स जो होते हैं animal which feed on the other animals, मतलब अदर एनिमल को मार कर काट कर खा लेते हैं, वो होते हैं कार्निवोर्स। जो एग्जाम्पल है lion, tiger, fox etcetera. Third है हमारा ऑमनीवोर्स। ऑमनीवोर्स वो होते हैं जो दोनों खाते हैं, एनिमल्स को भी खाते हैं एंड प्लांट्स को भी खाते हैं, जो कैटेगरी में हम भी आते हैं। Animal which feed on both and plants and animals are called omnivores. Example है क्रो है, कैट है, डॉग है एटसेट्रा। यस स्टूडेंट्स, उसी टाइप से हमारा सेकंड क्वेश्चन है, name five plants and their parts that we eat. Five plants के बारे में लिखना है और जो पार्ट जो हम खाते हैं उसके बारे में लिखना है। तो हम खाते हैं एप्पल, तो एप्पल कौन सा पार्ट है? फ्रूट का पार्ट है। मैंगो, मैंगो भी किसका पार्ट है? फ्रूट का पार्ट है। पोटैटो, पोटैटो जो होता है वो स्टीम पार्ट है।
स्टीम मीन्स तने वाला पार्ट है। कैरेट जो है वो रूट का पार्ट है, जो जड़ होती है उसका पार्ट होता है कैरेट। स्पिनिच जो है वो लीफ का पार्ट है, पत्ते जो होते हैं वो लीफ होते हैं, वो लीफ का पार्ट है। वीट जो है वो सीड्स होते हैं और कॉलीफ्लावर जो होते हैं वो फ्लावर का पार्ट है। अंडरस्टैंड इट? थर्ड क्वेश्चन है हमारा कि मैच द फॉलोइंग, इनको हमें मैच करना है column A and column B को। कॉलम ए और कॉलम बी को हमें मैच करना है इनके अकॉर्डिंग, जैसे मिल्क, कर्ड, पनीर, घी, ऑल आर जो भी है ये एनिमल प्रोडक्ट्स हैं। जो आपको मिल्क, कर्ड, पनीर, घी है ये क्या है, एनिमल को, अ, प्रोडक्ट्स हैं। आर ऑल एनिमल प्रोडक्ट्स। तो मैच हो गया ग्रीन वाला एरो जो शो कर रहा है इसको। सेकंड हमारा है spinach, cauliflower, carrot are vegetables. We know that कि spinach, cauliflower are vegetables. Third है हमारा lions and tigers eat other animal, जो अदर एनिमल को मार के खा सकते हैं, ये शिकार करते हैं। दे आर क्या है ये, कॉर्निवर्स। अब है हमारा हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स क्या है, eat plants and plants products. ये प्लांट्स खाते हैं और प्लांट्स प्रोडक्ट खाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, they are called herbivores. Question number last हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, फिलअप्स फिल करना है हमें। फिलअप्स के ऊपर हमें दे रखा है कि इसमें से हमें फिलअप्स फिल करना है। फर्स्ट है हमारा herbivore, plant, milk, sugar cane, carnivore. First है हमारा there tiger is a fill up because it, it eats only meat. Only meat खाता है तो ये क्या है, carnivore. Deer eats only plants products so it is called herbivore. जो ओनली प्लांट्स को खा रहे हैं वो हर्बीवोर है और जो ओनली मीट को खा रहे हैं वो है कार्निवोर्स, और जो दोनों को खाते हैं वो है ऑमनीवोर्स। क्लियर इट? थर्ड है हमारी parrot eats only products. Parrot जो है वो क्या है, प्लांट प्रोडक्ट्स खाते हैं। डी वाला हमारा है द मिल्क, क्या आएगा इसमें, the milk that we drink, जो हम पीते हैं, विच कम फ्रॉम, मतलब कहाँ से आता है milk, cows, buffaloes and goats, it's an animal product. और ये क्या है, एनिमल प्रोडक्ट है। We get sugar from sugar cane. Sugar cane जो गन्ना होता है, हिंदी में इसको गन्ना बोलते हैं, शुगर कैन, शुगर कैन से ही शुगर प्रोड्यूस होती है। तो we get sugar from sugar cane. इन सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से समझिएगा and write in your notebook. Thank you students.